दोस्तों, अगर आपका लक्ष्य विश्वविद्यालय में असिस्टेंट प्रोफेसर बनना है तो आपको UGC NET का एग्जाम क्वालिफाई करना होगा। हम आपके लिए लाए हैं UGC NET economics के दो कोर्सेज, जिसमें आपको 100+ वीडियो के अलावा chapter wise notes, test series और पास 6 के क्वेश्चन पेपर मिलेंगे। इसके लिए आपको हमारी application Vishnu economics school download करनी होगी। वहां पर आपको UGC NET, PGT economics, assistant professor, UPSC economics optional आदि 250 से अधिक कोर्सेज मिलेंगे। इसके अलावा अगर आप फ्री नोट्स डाउनलोड करना चाहें तो हमारे एप्लीकेशन के स्टडी मटेरियल में फ्री नोट्स डाउनलोड का भी ऑप्शन है। दोस्तों, आप UGC NET की अगर तैयारी कर रहे हैं तो आपको यूनिट नंबर 5 में मिलेगा International Economics. हालांकि हम ये जब आपको प्लेलिस्ट बनाएंगे तो आपको ये मैक्रो के बाद मिलेगा, यानी कि माइक्रो मैक्रो के बाद हम आपको जो तीसरा यूनिट शुरू करा रहे हैं ये है हमारा International Economics. आप अगर सिलेबस में देखोगे तो यूनिट नंबर 5 है। तो International Economics सबसे बड़ा सिलेबस है आफ्टर माइक्रो और मैक्रो। इसके अलावा बाकी के जितने भी कंटेंट है सब काफ़ी छोटे छोटे रहेंगे। International Economics पढ़ने के लिए सबसे पहले आपको माइक्रो और मैक्रो के कंसेप्ट क्लियर होने चाहिए। इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने माइक्रो और मैक्रो ना पढ़ के सीधा आप इंटरनेशनल ट्रेड से स्टार्ट कर रहे हो तो ये गलत फैसला होगा। आप पहले माइक्रो और मैक्रो के जो बेसिक कंसेप्ट है वो जरूर कवर करो, और एक बार माइक्रो और मैक्रो का आपका जो बेसिक कंसेप्ट है वो कवर हो जाए तो आप कोई भी पेपर उठा सकते हो, आसानी से तैयार हो जाएगा। तो इस वीडियो में हम आपसे डिस्कस करेंगे कि UGC NET के लिए आपको क्या क्या टॉपिक्स हैं जो आपको कवर करने चाहिए, रिसोर्सेज कहाँ कहाँ से मिलेंगे, किस तरीके से आप तैयार कर सकते हो। डिटेल में हम आप बच्चों को सारी की सारी बातें बताने वाले हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो 10 पॉइंट में सिलेबस है, इसीलिए हम इसको लेसन नंबर 10 बोल देते हैं, यानी कि टोटल 10 लेसन है जो आपको इंटरनेशनल ट्रेड में पढ़ने हैं। सबसे पहला है इंटरनेशनल ट्रेड में जो बेसिक्स है, यानी कि इंटरनेशनल ट्रेड क्या है, इंट्रा ट्रेड क्या है, इंटरनेशनल ट्रेड के फायदे क्या हैं, कौन कौन से फैक्टर हैं जो इंटरनेशनल ट्रेड को इफेक्ट करते हैं। जो बेसिक इंटरनेशनल ट्रेड के कंसेप्ट है वो आपको लेसन नंबर 1 में पढ़ने हैं। लेसन नंबर 2 में आपको थ्योरीज ऑफ इंटरनेशनल ट्रेड पढ़नी है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, हर जगह इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर आपको बेसिकली क्लासिकल जो थ्योरीज हैं, इसके अलावा जो हेक्सर थ्योरी है, इसके अलावा आपको अपॉर्चुनिटी कॉस्ट थ्योरी है, मिल की थ्योरी है, मार्शल की थ्योरी है इंटरनेशनल ट्रेड की, ये सारे के सारे जो कंसेप्ट है वो कवर करने होंगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर रहेगा, डिटेल में हम आपको करवाएंगे बच्चों इसको। इसके अलावा international trade and under imperfect competition, इसका देखो रिसोर्सेज बहुत कम मिलेंगे, लेकिन मैं आपको एक ऐसी बुक बता रहा हूं जिसमें ये सारे के सारे रिसोर्सेज अवेलेबल है। इसके अलावा बैलेंस ऑफ पेमेंट बहुत ज़्यादा आपने पढ़ा होगा, बैलेंस ऑफ पेमेंट और उसका जो मैकेनिज्म है, किस तरीके से इसको एडजस्ट किया जाता है, वो पढ़ना है आप बच्चों को इस पूरे के पूरे चैप्टर में। बहुत बड़ा चैप्टर है, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इसके अलावा एक्सचेंज रेट है, किस तरीके से एक्सचेंज रेट के डिफरेंट डिफरेंट अप्रोचेस के बारे में पढ़ना है। इसके अलावा आपको इंटरनेशनल ट्रेड एक्सचेंज रेट की कई सारी थ्योरीज है, जैसे पीपीपी थ्योरी है, बैलेंस ऑफ पेमेंट थ्योरीज है, बहुत सारी थ्योरीज है, पोर्टफोलियो थ्योरी है, ये सारी की सारी आपको इसमें पढ़नी पड़ेगी।
इसके अलावा एक्सचेंज मार्केट एंड आर्बिट्रेज, इसके लिए भी बच्चों रिसोर्सेज आपको काफ़ी कम मिलते हैं, लेकिन फिर भी हम प्रयास करेंगे आपको ये भी उपलब्ध कराने का। इसके अलावा इस वाले में देखोगे तो आपको 3 चैप्टर एक साथ आ गए, gain from trade, term of trade and trade balance. ये अलग अलग चैप्टर है, लेकिन आपको क्योंकि सिलेबस में एक साथ दिए, तो जब हम आपको कोर्स बनाएंगे, जब हम आपको एक तरीके से प्लेलिस्ट बनाएंगे तो सब कुछ सिस्टमेटिकल तरीके से रखेंगे और ये सारा एक साथ ही रखेंगे। हालांकि इनमें तीनों में किसी तरीके का डायरेक्ट कोरिलेशन नहीं है, लेकिन क्योंकि एक साथ है इसलिए आपको एक साथ ही पढ़ाएंगे इसको। इसके अलावा tariff and non tariff barriers हैं जो आपको पढ़ना है, यानी कि एक देश इंटरनेशनल ट्रेड में किस तरीके से बैरियर खड़े करता है, टैरिफ बैरियर भी होते हैं, नॉन टैरिफ बैरियर भी होते हैं, डंपिंग भी होता है, इस सब के बारे में पढ़ना है आपको। इसके अलावा कई सारी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, गेट है, WTO है, एग्रीमेंट्स होते हैं, बेसिकली रीजनल ट्रेड एग्रीमेंट कई तरीके के हैं, कई तरीके की ट्रेड पॉलिसीज होती हैं, इन सब के बारे में हमें डिस्कस करना है इस पूरे के पूरे चैप्टर में। और लास्ट में आपको IMF और वर्ल्ड बैंक के अलावा हम और भी कई सारे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है जो इंटरनेशनल लेवल पे काम कर रहे हैं, उसके बारे में भी वीडियो बनाएंगे। तो इस तरीके से आपको काफ़ी सारा कंटेंट जो है वो हम कवर कराने वाले हैं। मुझे लगता है कि लगभग अप्रॉक्सीमेटली 120 के करीब वीडियो बनेंगी, 100 से 120 के करीब वीडियो बनेंगी। औसत टाइम का लेंगे तो 20 से 25 मिनट का आप टाइम मान लीजिएगा, 20 से 30 मिनट का औसत टाइम मान लीजिएगा। तो इतनी वीडियो में ये पूरा का पूरा कोर्स जो है वो कवर हो जाएगा, मैं ऐसा यकीन के साथ आपसे कह रहा हूँ। 120 से 130 भी हो सकती है, वो तो जब हम <clears throat> playlist बनाएंगे तभी हमें एग्जैक्ट आइडिया लगेगा। तो अगर आप इस तरीके की कंटेंट को कवर कर लेते हैं तो मैं उम्मीद करता हूं कि जितने भी एमसीक्यू क्वेश्चन आएंगे उन्हें आप आसानी से सॉल्व कर पाओ, कोई भी क्वेश्चन इससे बाहर नहीं आएगा। हालांकि एमसीक्यू की क्वेश्चन प्रैक्टिस भी हम आपको करवाएंगे, वो भी आपको करनी ही चाहिए। तो बच्चों मैंने जिस बुक का यूज़ किया है, मुझे तो ये बुक बेस्ट लगी, और अगर आपको कोई और अच्छी बुक लगती है तो आप उसका यूज़ कर लीजिएगा। ये बुक है राणा एंड वर्मा की International Economics. सारा का सारा कंटेंट मैंने इसी से बनाया है। मतलब इसके अलावा सल्वाटोरो सर की बुक है, हालांकि जब सल्वाटोरो सर की बुक जो है उसको अगर आप हिंदी वर्जन लाओगे, हिंदी वर्जन मतलब इंडियन वर्जन लाओगे, तो वो के राणा एंड वर्मा की है, उन्होंने भी इसी बुक का यूज़ किया है। हालांकि रिकमेंडेशन बुक उन्होंने और भी यूज़ की है। तो मेरे हिसाब से ये बुक रिकमेंडेड है। अगर आप UGC NET की तैयारी कर रहे हो, अमेजॉन पे आपको लगभग 500 450 के अराउंड में ये किताब मिल जाएगी। अगर आप डायरेक्ट बाय करना चाहें तो ये विशाल पब्लिकेशन से आती है, आप डायरेक्ट भी वहां से बाय कर सकते हैं। ओके बच्चों, तो मैं बेसिकली आपको यही बता रहा हूं, अगर आप चाहते हो कि हम आपको इंटरनेशनल का पूरा का पूरा कोर्स प्रोवाइड कराएं तो हमारी एप्लीकेशन के थ्रू आप एक्सेस कर सकते हो। विष्णु ECONOMICS SCHOOL है नाम एप्लीकेशन का, वहां पे आप डाउनलोड करोगे और आप UGC NET के कोर्स में International Economics का कोर्स पालोगे। अलग से इंटरनेशनल कोर्स economics का भी कोर्स अवेलेबल है, वो जो कॉमन होता है जैसे MA के बच्चों के लिए, BA के स्टूडेंट के लिए अलग से है। तो International Economics में जितनी भी वीडियोज हैं वो आपको मिल जाएंगी International Economics वाले चैप्टर में। और अगर आप UGC NET का तैयारी कर रहे हो तो स्पेसिफिक UGC NET के सिलेबस के अकॉर्डिंग जो वीडियो है वो आपको UGC NET वाले फोल्डर में आपको मिल जाएंगी। तो बच्चों इसके अलावा जो टेस्ट पेपर है, जो पिछले साल का क्वेश्चन पेपर है, वो भी हम सॉल्व कराएंगे। तो आप हमारी एप्लीकेशन के थ्रू पूरे के पूरे कोर्स को एक्सेस कर सकते हो और यूट्यूब के थ्रू आपको डिफरेंट डिफरेंट वीडियो के माध्यम से प्लेलिस्ट हम बना देंगे। बच्चों इस वीडियो में इतना ही, thank you.